अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने वाली हूँ खीमे के समोसे, एकदम गरम गरम और बढ़िया। तो एक मैं आप लोगों को तोड़कर बताती हूँ। तो आ जाओ इसकी रेसिपी देखते हैं। तो चलिए खीमे के समोसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने इधर पे गैस को ऑन कर दी हूँ और उसके ऊपर रखी हूँ एक टोप। मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच तेल। मैंने 250 ग्राम चिकन का खीमा ली हूँ, ये हम इसमें डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मीडियम गैस पे। तो ये देखिए हमारा खीमा अभी तेल में अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है और इसमें थोड़ा बहुत पानी भी छूटा है। तो अभी इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए, एक नींबू का जूस, दो से तीन हरी मिर्च इस तरह से कटिंग करी हुई। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
दो मिनट तक हम ऐसे ही पका लेंगे। दो मिनट बाद हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने बारीक बारीक चॉप कर ली हूँ, वो डाल देंगे। साथ ही में थोड़ा सा हरा धनिया। ये सब डालने के बाद में हम पाँच मिनट तक का इसे ढककर पका लेंगे। पाँच मिनट बाद हम गैस को बंद कर देंगे। तो हमारा खीमा अच्छी तरह से ठंडा हो जाने के बाद में हम इसमें डालेंगे बॉईल मैदे। बॉईल मैदे को हम घस के डालेंगे इस तरह से, क्योंकि ये मेरी स्टाइल में है तो कुछ अलग होना चाहिए। मैंने आप लोगों को पहले भी खीमे के समोसे की रेसिपी दी हूँ, मगर ये कुछ अलग स्टाइल में मैं आप लोगों को दे रही हूँ। तो मैंने एक ही ली हूँ, अगर आपको दो पसंद है तो दो डालिए। ये डाल देने के बाद में हम इसे हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। तो इसे अभी हम साइड में रख देंगे। तो ये मैंने मैदे का घोल बना के ली हूँ। मैंने एक चम्मच मैदे का आटा ली थी और उसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इस तरह का एक घोल बनाई हूँ। ये देखिए, एकदम पतला नहीं बनाना है और एकदम घट भी नहीं बनाना है, ऐसे कि हमें पट्टी के ऊपर लगाने में आसान पड़े। और जो खीमे की समोसे की जो पट्टी ले रही हूँ मैं, तो मैं ये वाली ले रही हूँ। ये बहुत ही अच्छी होती है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी होती है। तो ये आपको कोई भी शॉप पे या मॉल में मिल जाएगी। तो चलिए अभी समोसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, इस तरह की एक पट्टी लेंगे तो ये कॉर्नर पकड़ के हम इसे ऐसे मोड़ेंगे, फिर उसके बाद में फिर ऐसे, हम्म, फिर हम मैंने इसे हाथ में ले ली हूँ।
एक चम्मच। अगर आपको ज़्यादा भरना है तो ज़्यादा भरिए, कम भरना है तो कम भरिए। ऐसे मैंने दो चम्मच डाली हूँ, ज़्यादा भर के नहीं डाली। उसके बाद में इधर से ये पैक करके ये साइड को हम इस तरह से ऐसे ये हाथों को घुमाते रहिए। आप मेरे हाथों के ऊपर ध्यान दीजिए। अभी ये जो कॉर्नर है इसे हम ऐसे अच्छे से, बहुत ही इजी है, एक दो बार आप बनाएंगे तो आपको आराम से आ जाएगा बनाने के लिए। फिर ये पट्टी को हम ऐसे चिपका देंगे। ये जो साइड बच रही है, ये जो साइड इधर ऐसे, तो ये देखिए, ये देखिए ऐसे बराबर एकदम। देखिए इसका टेंशन मत लेना, ये तेल में छूटेगा नहीं। एक बार जब ये पैक हो जाता है तो ये छूटता नहीं है, ये थोड़ी देर के बाद में अपने आप ही ऐसे चिपक जाएगा। ये देखिए, तो ये हमारे सारे समोसे बना के हो चुके हैं। तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ, अगर आप इसे रखना चाहते हैं तो कोई भी एक डब्बे में या कोई भी एक टिफ़िन बॉक्स में आप ये समोसे रखिए और इसे अच्छी तरह से पैक करके आप इसे फ्रिज में रख के एक महीने तक खा सकते हैं। मगर एक ज़रूरी बात मैं आप लोगों को कहना चाहती हूँ कि आप कोई भी चीज़ बनाएंगे तो उसे ताज़ा ताज़ा बनाइए और ताज़ा ताज़ा खाइए, तो उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है खाने में और हमारे लिए भी वो अच्छा रहता है। तो आपकी मर्ज़ी, जैसा आपको खाना है वैसे आप खा सकते हैं। तो इधर पे मैंने तेल को गर्म होने रख दी हूँ और तेल एकदम अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। तेल एकदम गर्म हो जाने के बाद में हम गैस को थोड़ा स्लो कर लेंगे। इसमें हम समोसे छोड़ेंगे। एकदम आराम से और एकदम ध्यान से आप समोसे फ्राई कीजिए।
पाँच मिनट में हमारे समोसे अच्छी तरह से कलर चेंज हो जाएगा और अच्छी तरह से पक जाएंगे। तो ये देखिए हमारे समोसे का कलर अच्छी तरह से चेंज हो चुका है। अच्छे से मैंने इसे अलट पलट करके पका ली हूँ। मुझे पाँच मिनट लगा इसे पकाने के लिए। तो अभी हम इसे निकाल लेंगे। निकाल के मैं इसे एक टिश्यू पेपर पे रखूँगी। तो आइए बाकी के समोसे भी हम फ्राई कर लेते हैं। तो ये हमारे खीमे के समोसे हो चुके हैं। इंशाअल्लाह आप भी बनाओ और दुआ में याद रखना। और इस तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी की वीडियो देखने के लिए मुझे यूट्यूब पे फॉलो करो, लाइक करो, शेयर करो और अच्छी अच्छी कमेंट भेजो। और आ जाओ खाने के लिए। अल्लाह हाफिज़।